Cover by Rollins. Rollins with the title. Rollins with the title.
तो गाइज मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India. स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में और ये होने वाली है हमारी royal rumble 2021 की predictions. भाई इतना ज्यादा है ना जो इंटरेस्टिंग है पेपर व्यू हो चुका है कि अब इंतजार नहीं हो रहा। कल सुबह साढ़े पांच बजे हमें royal rumble देखने को मिलने वाली है लाइव और इस बार तो भाई पता ही नहीं लग रहा आखिर जीतेगा कौन। तो है तो predictions वीडियो, लेकिन कितनी प्रेडिक्शन सही होंगे भाई उसका कुछ पता नहीं है इस बारी, क्योंकि भाई बहुत सारी गलतियां भी हो सकती हैं। तो अपने predictions बताने से पहले आप लोगों से मेरा एक ही क्वेश्चन है कि आप लोगों को कमेंट बॉक्स में जाना है और जितने भी मैचेस होने वाले हैं शो के अंदर सबकी प्रेडिक्शन आपको मुझे बतानी है कि कमेंट में देखते हैं कि कौन सबसे ज्यादा सही प्रेडिक्शन कर सकता है और किसने जो है क्या सोचा है कि आखिर इस पेपर व्यू में कौन जीत सकता है। तो ये चीज काफी इंटरेस्टिंग रहेगी गाइस। Royal rumble का पेपर व्यू काफी कमाल रहने वाला है और इंस्टाग्राम पे मैं आपको भी बता रहा हूं कि इंस्टाग्राम पे अगर आपने मेरे को फॉलो नहीं करा, at real wrestle India, link is in the description, उसको जाके आप डेफिनेटली फॉलो कर ले, क्योंकि कल जब royal rumble लाइव आ रही होगी गाइस तो मैं अपने स्टोरीज में Live Reactions पोस्ट करूंगा। यूट्यूब पे वो चीज करनी बहुत मुश्किल हो जाएगी अभी, इसलिए इंस्टाग्राम के ऊपर मैं करूंगा। तो अगर आप मुझे फॉलो नहीं कर रहे हैं डेफिनेटली करें। अब royal rumble के जो मैचेस हम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहला मैच जो देखने को मिलेगा for the women's tag team championship guys, जहां पे आस्का और शार्लेट फ्लेयर अपने टाइटल्स डिफेंड करने वाली हैं against Nia Jax and Shayna Baszler. अब इन मैचों के बारे में बात करते हुए भाई ऐसा लग रहा है कि यार छोड़ो यार इन मैचों को, चलो बस मेन मैचेस पे, क्योंकि कल का शो कुछ ऐसा ही रहने वाला है। और क्या मैं यहाँ पे एक टाइटल चेंज एक्सपेक्ट कर रहा हूँ? बिल्कुल भी नहीं। मुझे लगता है कि अभी आस्का और शार्लेट जो है वो टाइटल्स रिटेन करेंगे यहाँ पे, और एट the end जो होगा इनके बीच में बेसिकली क्या होगा कि शार्लेट आस्का पे टर्न कर सकती हैं, उनकी feud for the Raw tag team titles की जा सकती है। मुझे नहीं लगता कि ये चीज कल देखने को मिलेगी, फ्यूचर के लिए शायद इसको WWE बचा के रखेगी। इसके बाद गाइस जो मैच हमें देखने को मिलेगा वो भी एक विमेंस मैच होगा, यानी कि for the SmackDown women's championship Sasha Banks against Carmella. अब इस मैच को जबकि काफी अच्छे तरीके से बुक कर रही है WWE, काफी अच्छी इनकी फ्यूड रही है, पहले भी एक मैच हो चुका है, लेकिन फिर से मैं कहूंगा कि ये मैच कभी निखर के नहीं आएगा एक ऐसे पेपर व्यू में जहां पे बाकी सब चीजें इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन क्या इसका मतलब है कि ये मैच हमें अच्छा नहीं देखने को मिलेगा? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लास्ट टाइम मैंने आपको बोला था कि कार्मेला ने मेरे को सरप्राइज करा, मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि वो उतना अच्छा मैच साशा के साथ दे सकते हैं, लेकिन उन्होंने दिया। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहाँ पे क्या टाइटल चेंज हमें देखने को मिलेगा? तो एक बार फिर से मेरा आंसर ये रहेगा एब्सोल्युटली नो। मुझे नहीं लगता कि अभी साशा बैंक्स किसी भी एंगल से अपना टाइटल हारने के लिए रेडी हैं। उनको इतना ज्यादा अभी दिखाया ही नहीं गया स्ट्रॉन्गेस्ट चैंपियन कि उनसे टाइटल छीन लिया जाए। I think Carmella के लिए अभी टाइम सही नहीं है कि वो टाइटल जीते। और साशा का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि अभी वो टाइटल हारने के लिए रेडी नहीं है, उनको एक बड़ी फ्यूड चाहिए और शायद रेसलमेनिया तक उनको चैंपियन बने रहना चाहिए। अब हम बढ़ते हैं अपने मेन मैचेस की तरफ गाइस। जो सबसे पहला मैच हमें मेंस का देखने को मिलेगा, it will be for the WWE championship, Drew McIntyre against Goldberg.
अब यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं भाई जो कह रहे हैं कि गोल्डबर्ग जीत सकते हैं, गोल्डबर्ग जीत सकते हैं, बिल्कुल उनका चांस है। कुछ लोग कहेंगे कि भाई दो मिनट का मैच होगा, कुछ लोग कहेंगे एक सेकंड का मैच होगा, कुछ लोग कहेंगे कि लंबा मैच भी हमें देखने को मिल सकता है। वो चीज मेरे हिसाब से बिल्कुल सेकेंडरी है गाइस, क्योंकि यहाँ पे मैच अच्छा होने से ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि WWE बिल्कुल सही रिजल्ट चुने। और मुझे कोई आइडिया नहीं है यहाँ पे कि कौन जीतने वाला, अगर मैं आपको सच बताऊं। लेकिन अगर मुझे प्रिडिक्शन करनी हो तो प्रिडिक्शन का मतलब यही होता है कि मैं क्या देखना चाहता हूं वो मैं आपको बता रहा हूं। और मुझे लगता है कि यहाँ पे Drew McIntyre को इस मैच को जीतना चाहिए। इसका मैं रीजन देता हूं आपको। इसका रीजन यह है कि गोल्डबर्ग को टाइटल जीत के काफी फायदा हो सकता है, वो एक बड़े मैच का पार्ट बन सकते हैं, लेकिन वो एक बड़े मैच का पार्ट रेसलमेनिया में बन सकते हैं विदाउट the WWE championship. उनको टाइटल की जरूरत नहीं है। ऊपर से जो दूसरा सबसे बड़ा फायदा इसका यह है कि अगर Drew McIntyre ने गोल्डबर्ग को हरा दिया तो क्या आप सोच सकते हैं कि हिस्ट्री में जाएगी Drew McIntyre की रेन की कितने बड़े बड़े नामों को उन्होंने हराया है अपने इस एक साल के टाइटल रन में। कोई दिक्कत नहीं है अगर रेसलमेनिया में ड्रू अपना टाइटल ड्रॉप कर देते हैं, लेकिन यहां पे टाइटल ड्रॉप करना Drew McIntyre के लिए I think थोड़ा बेकार चीज होगी। उसके बाद क्या उनका रीमैच होगा गोल्डबर्ग के साथ, Drew McIntyre के रेसलमेनिया के प्लान्स क्या होंगे? मुझे लगता नहीं है कि इस बार WWE गोल्डबर्ग को टाइटल देने वाली है गाइस, और इसका मतलब कुछ और भी हो सकता है जिसके बारे में अभी बात करेंगे, लेकिन मेरी प्रिडिक्शन यहाँ पे रहने वाली है Drew McIntyre. इसके बाद बात करते हैं यूनिवर्सल चैंपियनशिप मैच की, जो कि होगा guys Roman Reigns against Kevin Owens. ये एक लास्ट मैन स्टैंडिंग मैच होने वाला है और इसकी बिल्ड तो हम जानते हैं क्या गजब की रही है। WWE ने इतनी मेहनत करी है इस चीज के ऊपर, तो एक्सपेक्टेशन जो है वो सारे फैंस की यहाँ पे लग चुकी है कि एक कमाल का मैच हमें देखने को मिलेगा। और टीएलसी के अंदर डेफिनेटली इन दोनों ने बात प्रूव कर दी थी कि भाई ये आपस में एक कमाल का मैच दे सकते हैं। फाइव स्टार से भी ऊपर मैं तो सोच रहा हूं कि ये लास्ट मैन स्टैंडिंग मैच होगा। हो सकता है गाइज ये 30 से 40 मिनट का एक मैच हमें देखने को मिलेगा। काफी सारी इंटरफेरेंसेस हो सकते हैं, कुछ सरप्राइजेस भी इस मैच के अंदर हमें देखने को मिल सकते हैं, लेकिन आखिर इस मैच को जीतेगा कौन? क्या Kevin Owens the tribal chief को हरा सकते हैं? एक बार फिर से इसका आंसर है नो। तो मेरे प्रेडिक्शंस के अकॉर्डिंग मुझे नहीं लगता कि कोई भी टाइटल चेंज होने वाला है royal rumble के अंदर। यहाँ पे Roman Reigns का हारने का चांस तो मुझे लगता है सबसे ज्यादा कम है, क्योंकि उनकी जिस तरीके से अभी जो कैरेक्टर को बिल्ड करा जा रहा है, जो उनका मोमेंटम है स्मैकडाउन के ऊपर, ओवेंस को आखिर यूनिवर्सल टाइटल जिता के क्या ही मिलेगा। और इसका मतलब ये नहीं मैं कह रहा कि केविन ओवेंस उसको डिजर्व नहीं करते या फिर वो टाइटल या फिर चैंपियनशिप उनको जीतनी नहीं चाहिए, लेकिन इस समय वो टाइम गलत है और हर चीज का एक सही समय होता है और ये सही समय है Roman Reigns को बिल्ड करने का और रेसलमेनिया तक एटलीस्ट उनको चैंपियन रखने का। मुझे तो नहीं लगता कि अभी बहुत लंबे टाइम तक कोई भी रोमन को हरा पाएगा, क्योंकि वो चीज स्मैकडाउन के लिए काम कर रही है और अगर उस पर सही से ऐसे ही काम करते जाएंगे तो रोमन एज चैंपियन इतनी जल्दी जो है वो बोरिंग नहीं होने वाले। लेकिन गाइज I think आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं मैच काफी कमाल का होने वाला है और साथ के साथ Roman Reigns अपना टाइटल जो है वो उसको कर लेंगे रिटेन।
अगले मैच की हम बात करते हैं जो कि होगा गाइस पहला royal rumble match, यानी कि विमेंस का royal rumble match. इसको कौन जीतने वाला है, कुछ नाम मैं यहाँ पे लेने वाला हूं, क्योंकि एक नाम मैं बोलूंगा कि हाँ मुझे लगता है ये जीतेगा, लेकिन मैं कुछ ऑप्शंस दे रहा हूं जो मुझे लगता है कि पॉसिबली इसको जीत सकते हैं। पहली है बियांका बेलेर, दूसरी है रिया रिप्ली, तीसरी है बेकी लिंच। और मुझे लगता है कि इन तीनों का बहुत ज्यादा चांस है। अब रोंडा राउजी भी एक कैंडिडेट है अगर वो सरप्राइज रिटर्न की तरह वापस आए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसा होने वाला है इस रंबल में। बेकी लिंच डेफिनेटली वापस आ सकती हैं गाइज, लेकिन रंबल जीतने का मुझे लगता है तब भी उनका चांस कहीं ना कहीं थोड़ा कम है। तो आखिर मेरे हिसाब से इस royal rumble को जीतेगा कौन? जो दो बचते हैं मेरे लिए वो होंगे रिया रिप्ली एंड बियांका बेलेर। और अगर इस टाइम मैं देखूं कि किसको royal rumble जीतनी चाहिए तो इन दोनों में से कोई भी जीत जाए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। रिया रिप्ली का एनएक्सटी का रन इतना कमाल का रहा है कि अगर वो मेन रोस्टर पे आते ही royal rumble जीतती हैं, लास्ट ईयर रेसलमेनिया में उन्होंने मैच लड़ा था शार्लेट के साथ, दिखा दिया था वो बिल्कुल उस स्टेज पे जाने के लायक हैं। इस साल अगर वो करती हैं तो सीधा वो टाइटल के लिए चैलेंज कर पाएंगी। लेकिन अगर बियांका बेलेर royal rumble जीतते हैं गाइस तो स्मैकडाउन पे साशा को चैलेंज कर सकते हैं। एंड I think Sasha और बियांका की जो फ्यूड होगी ना वही जो रेसलमेनिया की देखने को मिलेगी वो एक आउटस्टैंडिंग फ्यूड बन सकती है। तो बियांका बेलेर मैं एट the end यहाँ पे पिक करने वाला हूं अपनी winner for the women's Royal Rumble match. कौन एग्जैक्टली जीतेगा वो तो भाई बताना बहुत ज्यादा मुश्किल है और मैं गलत डेफिनेटली हो सकता हूं, लेकिन अगर एक नाम मुझे पिक करना हो तो वो होंगी बियांका बेलेर। और फाइनली हम बढ़ते हैं गाइस अपने मेन मैच के ऊपर जो कि सबसे ज्यादा उम्मीदें बांध के रखी हुई हैं फैंस ने, जिससे वो है मेंस का royal rumble match. आखिर कौन इस मैच को जीतेगा? हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कौन कौन वापस आ सकता है, कौन कौन जीत सकता है पोटेंशियली, क्या क्या सरप्राइजेस इसमें हो सकते हैं, क्या क्या एंडिंग इसकी देखने को मिल सकती है। लेकिन यहां पे अब बात है विनर की, वो एक नाम कि कौन जीतेगा और कौन हेडलाइन करेगा। और विमेंस के royal rumble की तरह यहां पे मैं आपको कुछ नाम दूंगा पहले, और ये नाम होने वाले हैं guys Edge, Daniel Bryan, Brock Lesnar and the Fiend Bray Wyatt. इन चार में से मुझे लगता है कि सबकी ही इक्वल पॉसिबिलिटी है to win the Royal Rumble match. और अगर एक एक करके हम इन सबके चांसेस देखें तो मैं कहूंगा भाई फींड का सबसे कम चांस है, क्योंकि ऑर्टन के साथ उनका मैच यहाँ पे होना था जो हुआ नहीं, तो अब डेफिनेटली उनकी फ्यूड ऑर्टन के साथ कंटिन्यू हो गया। अगर फींड वापस आते हैं यहाँ पे तो वो दोनों यहाँ पे royal rumble जीतने नहीं वाले। अगर हम यहाँ पे डैनियल ब्रायन की बात करें तो उनका चांस काफी ज्यादा बनता तो है, लेकिन उनको पिछले कुछ हफ्तों में उतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाया नहीं जा रहा। मतलब ब्रायन कह तो रहे हैं कि मैंने आज तक कभी royal rumble जीती नहीं, लेकिन अगर ब्रायन जीतते हैं तो मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। बचे दो नाम जो कि हैं guys Edge and Brock Lesnar. और लेसनर के बारे में तो कई सारे रूमर्स भी आ रहे थे भाई कि उनको WWE ने अभी तक कोई नया कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं दिया तो वो आएंगे कैसे। लेकिन मुझे लगता है कि लेसनर का रिटर्न सीक्रेट रखना कोई बड़ी बात नहीं है WWE के लिए, क्योंकि लेसनर एक प्राइवेट इंसान है और अगर WWE उनको डेफिनेटली वापस लाना चाहती है तो किसी को खबर वो वैसे ही नहीं होने देंगे। तो अगर लेसनर आते हैं इस रंबल में तो मैं पिक करूंगा भाई Brock Lesnar को टू विन।
अगर ब्रॉक लेसनर नहीं आते तो मैं पिक करने वाला हूं यहाँ पे the rated R superstar Edge को, कि एज जीतेंगे royal rumble और वो किसी को भी चैलेंज कर सकते हैं, रोमन को या ड्रू को, for the title at WrestleMania. तो ये guys kind of royal rumble का पॉइंट है। इसके अलावा बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, गोल्डबर्ग जीत सकते हैं, मैंने सेथ रॉलिंस का नाम नहीं लिया जो कि एक पॉसिबल विनर बन सकते हैं। तो फिर से वही है कि होने को तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन अगर दो नाम बिल्कुल फिफ्टी फिफ्टी मुझे पकड़ने हो तो एज और ब्रॉक लेसनर मैं दूंगा। अगर ब्रॉक लेसनर आते हैं तो डेफिनेटली वही जीतेंगे, और अगर नहीं आते तो I think the rated R superstar is going to win. तो गाइस ये थी मेरी सारी predictions royal rumble pay per view की। बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट बढ़ रही है I know, और मैं कल भी आपसे पूरा दिन लगभग भाई कांटेक्ट में रहेंगे, काफी सारी वीडियो बनने वाली है अब तो चैनल पे आने वाले दो तीन दिन में, तो आप सब्सक्राइब करने अगर नहीं किया, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें, अपनी प्रेडिक्शंस कमेंट्स में डाल दें और इस वीडियो को गाइस कर दें like. Thank you so much for watching. मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India.